Foreigners beach in Goa आप लोग हमेशा पूछते हो और हमेशा सर्च करते हो, मतलब गोवा में विदेशी टूरिस्ट वाला बीच या फिर ये कहें गोवा में विदेशी पर्यटक वाला बीच कौन सा है। तो आज मैं आपको लेकर आ गया हूँ एक ऐसे बीच पर जहाँ पे सब आपको विदेशी ही दिखेंगे।
We can have lunch together.
क्या इंडियंस को यहाँ पे आना चाहिए, क्या इंडियन को यहाँ पर विजिट करना चाहिए? अगर आप सिंगल हैं, फैमिली वाले हैं, कुछ भी हैं, विजिट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, मैं आपको ये भी बताऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना, क्योंकि सब्सक्राइब करने से गोवा से रिलेटेड वीडियोज आप तक सबसे पहले पहुंचेंगे। तो चलिए चलते हैं अपने डेस्टिनेशन की ओर। और अभी दोपहर के लगभग दो बजे हैं और लंच का समय हो गया है। तो अभी मैं आपको उस एरिया में चलता ले चलता हूं जहां पे विदेशी टूरिस्ट हैं और रशियन टूरिस्ट हैं, और वहीं पे जाके मैं लंच करूंगा।
That means a lot of people do business here from uh, Russia and Kazakhstan and Uzbekistan. Do you know Master Ram?
तो ये भाई साहब जो एक फैमिली वाले हैं कजाकिस्तान से है, और जो उस तरफ लड़की बैठी है वो रसिया से है। तो मैं इन दोनों से बात कर रहा और मुझे बहुत ही अच्छा लगा। ये लोग गोवा के बारे में तो मुझसे ज़्यादा जानते हैं अगर बात की जाए तो, क्योंकि ये लोग क्या है अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में गोवा ही गोवा देखते हैं। तो अभी मैं आपको बताना चाहूँगा, मैं हूँ गोवा के बहुत ही सुंदर बीच, बहुत ही फेमस बीच, या फिर एक है गोवा के बेस्ट बीच जिसे arambol बीच कहा जाता है और इसे russian beach भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर विदेशी टूरिस्ट, स्पेशली रशियन टूरिस्ट सबसे ज़्यादा रहते हैं।
Indian like uh, clothes, you know, this uh, pants.
Pants.
इस भाई साहब के साथ फिर मैंने बहुत सारी ट्रिप की, जिसका वीडियो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। और ये बहुत ही अच्छा आदमी है, ये वहाँ का सॉफ्टवेयर डेवलपर है और इंडिया में केवल सात दिन के लिए, स्पेशली गोवा में केवल सात दिन के लिए आया है और अभी जाने का समय इसके हो गया है। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा कि गोवा में, स्पेशली north goa में बहुत सारे फेमस बीचेज हैं, सुंदर बीचेज हैं, बेस्ट बीचेज हैं जहाँ पे आप घूम सकते हैं। अभी नाइट हो गई है और मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में नाइट लाइफ दिखाऊंगा। ये arambol बीच के बाहर का रास्ता है और रात के लगभग दो बज गए हैं, लेकिन दो बजे भी कैसा माहौल रहता है, क्लब पब कैसे ओपन रहते हैं, मैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियोज में दिखाऊंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।